जैसे मान लो क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं, बताना, जैसे लिखा है m बराबर under root one plus under root one plus under root one plus under root one dash dash infinity है, और n बराबर ये दे रखा है one minus under root one minus under root one minus under root ये दे रखा है। तो बताना है तो कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही है। पहला है option m plus n plus one बराबर जीरो, दूसरा है option m minus n minus one बराबर जीरो, तीसरा है option m minus n plus one बराबर जीरो, और चौथा ऑप्शन है m plus n minus one बराबर जीरो। इसको कैसे करते हैं, इसके दो तरीके हैं। इसके तुम्हें हम दो तरीके बताते हैं। फर्स्ट मेथड, इसको पहले जैसे हम पढ़ रहे थे वैसे करेंगे। M का मान जो आएगा वो आएगा प्लस माइनस अंडर रूट कितना, फोर वन जा फोर एक फाइव और प्लस वन बाई टू आएगा, और जो n बराबर आएगा वो plus minus under root five minus one by two आएगा। या कह सकते हो m बराबर जो है plus minus root five by two और प्लस वन बाई टू आएगा। या कह सकते हो plus minus under root five by two minus one by two आएगा। अब पहले ऑप्शन में रखा हमने, इसमें जोड़ेंगे सब, तो सब जोड़ेंगे अगर तो ये कैंसिल हो जाएगा, अगर सिर्फ जोड़ेंगे तो ये बचेगा, मतलब जीरो नहीं आएगा, तो ये आंसर नहीं होगा। दोबारा में m और n को घटा देंगे, अगर हम इनको घटा देंगे तो ये प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा वन और ये माइनस वन बराबर क्या आ जाएगा, जीरो। मतलब ये चीज़ क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। दूसरा मेथड क्या है, सेकेंड मेथड जो है, सेकेंड मेथड देखो, सेकेंड मेथड अगर जिस बच्चे को बेसिक आता है वो जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व कर लेगा। इसको अगर ये नहीं भी आता है फार्मूला, अगर ये नहीं भी कर पाता है तो भी लगा ले जाएगा। कैसे, इसका यहीं पर स्क्वायर कर देंगे, एम स्क्वायर बराबर, जैसे अभी बेसिक हम लोगों ने सॉल्व किया था ये ऐसे होगा, वैसे इसको जब सॉल्व करेंगे तो एन स्क्वायर बराबर ये वन माइनस क्या होगा, एन होगा।
सही है। अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसको घटा दो, ये घटा दिया, ये घटा दिया, तो ये क्या, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो यहाँ से m square minus n square ये बनेगा बराबर, यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से m माइनस एन बनेगा। इसके दो फैक्टर हो जाएंगे, एक हो जाएगा m माइनस एन, दूसरा हो जाएगा m प्लस एन। ये बराबर क्या है, m माइनस एन हो गया, तो ये कैंसिल हो गया। तो यहाँ से m प्लस एन, सॉरी कौन सा कैंसिल होगा, m प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, ये प्लस वाला होगा, ठीक। अब ये कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ से बचेगा m माइनस एन बराबर वन, सॉल्व करोगे m minus n minus one बराबर जीरो। ये चीज़ तब भी हो जाएगी अगर आपको बेसिक आता है, तब भी यही आंसर आएगा। इसका स्क्वायर कर देंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे, दोनों को घटा देंगे तो m square minus n square बराबर m प्लस एन, क्योंकि घटाओगे तो माइनस प्लस हो जाएगा, तो इसको सॉल्व कर लोगे तो ये चीज़ ऐसे बन जाएगी, m minus n minus one बराबर जीरो। आई बात समझ में? इसमें आपसे पूछ लेता है, एक क्वेश्चन और ले रहे हैं, जैसे लिखा है कभी अंडर रूट लिखा है और सीधे सीधे अंदर ये मल्टीप्लाई होता चला जा रहा है, ऐसे ऐसे ये सॉल्व होता चला जा रहा है, कहाँ तक, इन्फिनिटी तक। या कभी लिखा है, हो सकता है रेड मार्कर ना दिख रहा हो साफ, तो ब्लैक यूज कर रहे हैं, ठीक। जैसे मान लो लिखा है, अंदर लिखा है ट्वेल्व, फिर लगा है ट्वेल्व, फिर लगा है, मतलब सीधे सीधे मल्टीप्लाई में दे रखा है ऐसे, और ये कहाँ तक है, इन्फिनिटी तक दे रखा है। जब कभी भी मल्टी ऐसे होता है तो इसका मान जो अंदर वैल्यू होती है वही उसका आंसर होता है। यहाँ जो अंदर वैल्यू होती है वही उसका आंसर होता है। ऐसा क्यों होता है, थोड़ा इसका समझ, समझाते हैं। जब इसको आप बेसिक सॉल्व करोगे तो कैसे सॉल्व करोगे, मान लोगे x बराबर, ये मान लोगे, ये ऐसे ऐसे मान लोगे इन्फिनिटी तक, स्क्वायर जब करोगे तो एक का रूट हट जाएगा बट अगला नहीं हटेगा, तो जब ये कैंसिल कर दोगे तो x बराबर कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। बात आई समझ में? बात आ गई समझ में? ये ऐसे वैल्यू हो जाएगी सीधा। जैसे इसको सॉल्व करो तो इसको x बराबर मान लो, स्क्वायर कर दोगे तो x स्क्वायर बराबर एक से रूट हट जाएगा बट आगे वही फिर आ जाएगा। सॉल्व कर लो तो x बराबर कितना आ गया, सिक्स। इसलिए इसका मान क्या है, सिक्स। जो अंदर वैल्यू होती है वही उसका आंसर होता है। आई बात समझ में? मान लो लिखा है, ऐसे लिखा हुआ है, लिखा है थ्री, फिर रूट लगा दिया थ्री, फिर रूट लगा दिया थ्री और फिर रूट लगा दिया थ्री, और ये इन्फिनिटी ना होकर के बस यहीं तक खत्म हो गया, बस यहीं तक ये खत्म हो गया। अब मुझे इसको बताना है, अब इसको हमें बताना है, तो इसको कैसे सॉल्व करोगे, इसको कैसे सॉल्व करोगे? तो इसको सॉल्व करने का तरीका होता है बराबर, एक रूट है, दो रूट है, तीन रूट है, चार रूट है और पांच। तो नंबर ऑफ रूट कितने हैं? नंबर ऑफ रूट जो है वो बराबर फाइव है। नंबर ऑफ रूट कितने हैं? फाइव हैं। कितने रूट लगे हैं? फाइव लगे हैं। तो जो अंदर, और ए बराबर कितना है, मतलब जो अंदर लिखा होता है, तो एन बराबर कितना है? एन बराबर जो है फाइव है। नंबर ऑफ रूट एन ले लो, और जो अंदर लिखा है वो क्या है? ए बराबर तीन है। तो इसका फॉर्मूला होता है जो ए की पावर टू की पावर एन अपान टू की पावर एन माइनस वन, नहीं ऊपर माइनस हो जाएगा, टू की power n minus one upon two की पावर एन, ये चलता है। मतलब क्या चलता है, बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से, बिल्कुल सुलझे दिमाग से पढ़ना। जो अंदर वैल्यू होती है उसे लिखते हैं, मतलब ए ये हो गया। अब कितने रूट हैं? पांच हैं। तो ये क्या रूट की वैल्यू क्या होती है? वन बाई टू, ये करोगे ना वन बाई टू की पावर पांच, पांच बार है ना, तो ये टू की पावर जो फाइव होता है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं बत्तीस। बत्तीस तो नीचे हो गया बत्तीस, ऊपर क्या होगा? एक इससे कम इकतीस, चाहे ऐसे याद रखो चाहे रखो एक इससे कम, वन माइनस पूरा होता है one minus one by two की पावर फाइव, तो बत्तीस में एक गया, ये सॉल्व होता है पूरा, ये चलता है फॉर्मूला। मतलब जो बेस होता है, बेस की power one minus one upon two की पावर फाइव, तो ये आंसर आ गया इसका बराबर थ्री की पावर ये इकतीस बटा बत्तीस। ऐसे जैसे मान लो लिखा हुआ है क्वेश्चन, वो ध्यान समझना, लिखा हुआ है ऐसे सिक्स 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 ऐसे लिखा हुआ है ये। अब हमें इसका मान बताना है, तो बेस में क्या है? सिक्स है, और कितने रूट है देखो, एक दो तीन चार पांच छह और सात। अब बताओ दो की पावर सात कितना होता है? तो दो की पावर सात होता है एक सौ अट्ठाईस, तो नीचे आएगा एक सौ अट्ठाईस, ऊपर आएगा एक कम एक सौ सत्ताईस, तो आंसर हो गया छह की पावर एक सौ सत्ताईस बटा एक सौ अट्ठाईस, ये इसका आंसर हो गया। तो इसको हैबिट में ले आओ, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, क्या करना है, इसको हैबिट में ले आना है। तो इस तरह इसको सॉल्व करते हैं, ये तरीका होता है इसको सॉल्व करने का। आगे बात समझ में, मान लो लिखा हुआ है अंडर रूट लिखा हुआ है नाइन और फिर लगाए नाइन और फिर लगाए नाइन और फिर लगाए नाइन और फिर लगाए नाइन। चलो बताओ क्या करेंगे, नौ। कितने रूट हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच दो की पावर पांच कितना होता है बत्तीस, तो नीचे लिखेंगे बत्तीस, ऊपर एक कम, बस ऐसे।
नौ की पावर इकतीस बटा बत्तीस। एक और लिखो, चलो जैसे लिखा है मान लो दो, फिर लगा है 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 दो, फिर लगा है, ऐसे क्या करोगे? बेस में कितना होगा? बेस में होगा दो। कितने रूट हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। एक और बढ़ा लो, आठ कर लो। कितने रूट हो गए? आठ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। दो की पावर आठ कितना होता है? दो सौ छप्पन होता है। तो नीचे होगा दो सौ छप्पन, क्योंकि दो की पावर आठ आपको लेना है, ये दो की पावर आठ दो सौ छप्पन, इससे एक कम ऊपर लेते हैं, ये ऐसे। ठीक, क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं। अब मान लो क्वेश्चन आ गया कभी, यहां लिखा four plus under root four है ना, minus under root four plus under root four minus, ऐसे लिखा हुआ है इन्फिनिटी तक। इसको कैसे करोगे जल्दी से बताओ। प्लस माइनस चलता है, प्लस से प्लस माइनस, प्लस और देन माइनस, या माइनस से प्लस, माइनस देन प्लस। जब ये चलता है तो इनका मान, मान लो ये m है, ये क्या है, m है, तो फॉर्मूला क्या बनता है, plus minus under root four m plus यहाँ थ्री हो जाता है। अगर प्लस से चलता है तो प्लस, माइनस होता है तो माइनस, ये वन ही रहता है, अपान कितना, टू। समझ गए। अब इसको सॉल्व करना है तो चार चौको सोलह, सोलह में तीन गया हुआ कितना हुआ, सोलह तीन उन्नीस, तो प्लस माइनस अंडर रूट कितना हो जाएगा उन्नीस, और यहाँ प्लस चल रहा है तो वन बाई कितना हो जाएगा टू। ये चीज अगर यहाँ तीन होता तो ऐसे ही सॉल्व करना है, तो चार चौको सोलह, यहाँ पे माइनस थ्री, ये माइनस करो, ये माइनस होता है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह, सोलह में तीन गया तेरह, ये चलेगा रूट थर्टीन प्लस वन, यहाँ प्लस माइनस चलता है, अगर शुरू में प्लस है तो यहाँ प्लस, यहाँ माइनस चलेगा, ठीक, इसको ध्यान रखना, ये माइनस होगा यहाँ पे, ये प्लस नहीं होगा, अंदर क्या होगा, अंदर माइनस थ्री होगा, ठीक, ध्यान रखिएगा उसको। तो चार चौको सोलह में तीन गया तेरह, तो ये इसका आंसर बैठेगा, ये ये plus minus four m minus three, यहाँ वन नहीं होता, यहाँ कितना होता है थ्री होता है जब प्लस माइनस चलता है, और यहाँ plus minus one by two, minus से स्टार्ट होगा, पहले माइनस होगा तो यहाँ माइनस हो जाएगा, बस यही चेंज करना है, बाकी यहाँ कुछ नहीं करना, वहाँ वही रहेगा।
ये एसएससी का पूछा हुआ सवाल है, लेकिन कहीं भी आ सकता है, रेलवे भी आ सकता है, UPSI भी आ सकता है। ये तुम्हारा है टू लिखा हुआ है और क्यूब रूट लगा हुआ है फोर, ये लगा हुआ है, ये यहाँ पे क्यूब रूट लगा हुआ है यहाँ पे, समझ गए। और फिर रूट लगा हुआ है, फिर दो लिखा हुआ है, फिर क्यूब रूट फोर लिखा हुआ है, और फिर जो है ये ऐसे टू लगा हुआ है और फिर क्यूब रूट फोर लगा हुआ है, और ये डैश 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 इन्फिनिटी तक दिया है। तो इसके ऑप्शन है टू, पहला ऑप्शन इसका है टू, दूसरा ऑप्शन है इसका टू की पावर टू, तीसरा ऑप्शन है इसका टू की पावर थ्री, और चौथा ऑप्शन है टू की पावर फोर। अब इसको कैसे लगाया जाएगा, बहुत ध्यान से समझना, इसको कैसे लगाएंगे। इसमें जहां से रिपीट होता है उतनी मुंडी पकड़ लो इसकी, ये मुंडी, इसको x मान लो और पूरी मुं-, इतनी मुंडी, और आगे की मुंडी क्या होगी, ये भी, ये भी वैल्यू कितनी हो जाएगी आगे की, ये भी x रहेगी, क्योंकि इन्फिनिटिव सीरीज में अगर इतना सॉल्व कर लोगे तो आगे के मान पर कोई असर नहीं पड़ेगा। तो पहले हम इतना सॉल्व कर लेंगे, जब इतना सॉल्व करोगे तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर बराबर ये कितना टू, रूट हट जाएगा, और फिर क्यूब रूट कितना बचेगा, फोर बचेगा। फिर उसके बाद क्यूब कर देंगे तो x की पावर छः हो जाएगा बराबर, ये तुम्हारा कितना दो की पावर रूट हटेगा, क्यूब करोगे तो ये कितना होगा आठ हो जाएगा, उसके बाद ये हट जाएगा चार हो जाएगा, तो x की पावर छः बराबर कितना हो जाएगा, इसकी वैल्यू बत्तीस हो जाएगी। अब देखो यहां तक बत्तीस हो गई, अब देखो x पावर सिक्स बराबर जब पूरा रखोगे तो ये बत्तीस और आगे की वैल्यू फिर क्या है x है, तो गुणे x, ये कैंसिल यहां से, तो यहां बचेगा पाँच, तो x पावर फाइव बराबर ये दो की पावर पाँच है, जब पावर समान होती है तो इसमें बेस भी बराबर हो जाएगा, तो x बराबर आ जाएगा दो, तो यहां से x का मान आ गया दो। आई बात समझ में? क्या मैंने कहा, इतना स्टेप सॉल्व करोगे, इसके लिए आपको ये सॉल्व करना है, आगे की चीज छोड़ दो, उसका नाम दे दो x, बाद में वही पुट कर दो, इसका मान पुट कर दो, सॉल्व करोगे तो x का मान कितना आ जाएगा टू। तो चलो आज का सेशन हम यहीं पर सोख देंगे और आपको समझ में आया होगा, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं हुई। अब हम लोग कल नया टॉपिक पढ़ेंगे और कल का टॉपिक होगा क्वांट का, और वो होगा परसेंटेज।